Hello students, how are you? Hope you all are doing well. Last video में हम पढ़ रहे थे आपकी हिंदी गुलमोहर का पाठ दो, घनिष्ठ मित्र। ओके, आगे हम कंटिन्यू करते हैं इस कहानी को। जब कछुए को शिकारी ने पकड़ लिया और थैले में बंद कर लिया तो जो तीनों मित्र थे, तीनों मित्र कौन कौन से? हिरण, कौआ और चूहा। ये तीनों बहुत दुखी हो गए, है ना। उन्होंने कछुए को शिकारी के थैले से छुड़ाने की उन्होंने योजना बनाई, उन्होंने प्लानिंग की, है ना। तो योजना के अनुसार हिरण जो है वह शिकारी के सामने फिर से आता है, है ना, शिकारी के सामने आता है और घास चरने लगता है वहाँ पर। जैसे ही शिकारी हिरण को देखता है तो हिरण को पकड़ने की उसकी जो लालसा रहती है, है ना, वह फिर से होने लगती है उसे, फिर उसका लालच फिर से बढ़ जाता है, हिरण को पकड़ने की इच्छा उसकी फिर से जागृत हो जाती है। तो लालच में आकर उसने अपना थैला ज़मीन पर रख दिया, जिसमें कौन था? कछुआ था, है ना। ज़मीन पर रख देता है और हिरण को पकड़ने के लिए वह आगे बढ़ जाता है। अब हिरण होशियार था क्योंकि उन्होंने योजना बनाई थी, है ना, कछुए को छुड़ाने की, इसलिए हिरण जो है होशियार था। तो शिकारी को देखकर वह आगे और आगे बढ़ता गया, है ना। शिकारी भी उसके पीछे पीछे, शिकारी भी उसके पीछे पीछे आगे आगे बढ़ता गया। ये देखिए पिक्चर में आपको दिख रहा है ना, शिकारी हिरण के पीछे भाग रहा है। यस, तो इसी तरह जो है शिकारी हिरण का पीछा करते करते थैले को छोड़कर बहुत दूर आगे बढ़ चुका था, है ना। यह देखकर चूहा झाड़ियों से निकला और शिकारी के थैले को जल्दी जल्दी काटना शुरू कर दिया, है ना। जब चूहे ने देखा कि थैला बहुत दूर छूट चुका है शिकारी से और शिकारी आसपास नहीं है, वह हिरण के पीछे भाग रहा है, तो वह चूहा तुरंत झाड़ियों से निकला और थैले को जल्दी जल्दी काटना शुरू कर दिया, है ना। Now look at this picture student. ये देखिए पिक्चर में चूहा जो है अपने नुकीले दांतों से थैले को काटना शुरू कर देता है। जब चूहे ने थैला काट दिया तब कछुआ बाहर निकल आया। ये देखिए कछुआ बाहर निकल आया, है ना। तो हिरण का पीछा करते करते जब शिकारी थक गया, है ना, क्योंकि हिरण उसे बहुत दूर तक ले जा चुका था ना, तो थक कर वह चूर हो गया और वहीं पर एक जगह बैठ गया, है ना, थक गया और उसने अपना थैला लेने के लिए वापस आ, आ गया, है ना, कि उसने सोचा कि अब हिरण ना सही कछुए को ही मैं ले जाता हूँ। तो थैला लेने के लिए जब वह वापस गया, लेकिन उसने देखा कि थैला तो जाल की तरह ही कटा हुआ है तथा उसमें कछुआ भी नहीं है। यह देखकर शिकारी जो है सिर पीटने लगता है, है ना, और बड़बड़ाते हुए वहाँ से चला गया।
है ना? क्यों शिकारी सिर पीटने लगा? क्योंकि उसके लालच के चक्कर में उसे एक भी शिकारी नहीं मिला, है ना? उसने कछुए को तो पकड़ लिया था, परंतु हिरण के लालच में वह फिर से हिरण के पीछे पीछे गया जब तक चूहे ने कछुए को छुड़ा लिया, है ना? और इस प्रकार से जब वह वापस आया तो उसे वह थैला भी नहीं मिला जिसमें कछुआ कैद था। इसलिए शिकारी अपना सिर पीटते हुए वहाँ से बड़बड़ाते हुए चला गया, क्योंकि उसे एक भी शिकार उसके हाथ में नहीं लगा। अब शिकारी के जाते ही चारों मित्र थे जो अपने अपने स्थान से स्थान से निकल गए। वहाँ जहाँ थे वे जंगल से, वहाँ से वे अपने अपने स्थान से निकल गए और बातें करते करते झील की ओर बढ़ने लगे जहाँ पर वे रहते थे नदी किनारे झील के पास। तो इस प्रकार से कहानियाँ ख़त्म होती है। सो स्टूडेंट्स, इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें लालच नहीं करना चाहिए, हमारे पास जितना है उसी में हमें खुश रहना चाहिए। जिस तरह से शिकारी के लालच करने से उसके हाथ एक भी शिकार नहीं लगा, है ना, इसलिए हमें लालच कभी भी नहीं करना चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, तो इस स्टोरी को आप फिर से एक बार रीड करिएगा और अच्छे से समझिएगा, ठीक है ना। और यह कहानी है, आप इसे याद भी कर सकते हैं और आप अपने घर में सुना भी सकते हैं, है ना। यह बहुत ही अच्छी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। और इस पाठ में जो भी कठिन शब्द आए हुए हैं आप उन्हें एक बार अच्छे से उनके अर्थ को ढूंढिएगा। कुछ पीछे शब्दार्थ भी दिए हुए हैं तो आप उनमें से भी देख सकते हैं, और कुछ नहीं बनते तो आप फाइंड करेंगे उनके अर्थ को। ओके, देखिए इसमें कुछ यहाँ पर देखिए शब्दार्थ दिए हुए हैं, वर्ड मीनिंग, ठीक है ना। तो यहाँ से आप ये शब्दार्थ भी पढ़िएगा। पाठ में जो कठिन शब्द आए हुए हैं उनकी यहाँ पर मीनिंग दी हुई है, तो आप इसे भी अच्छे से पढ़िएगा। और उसके अलावा भी यदि कुछ शब्द ऐसे हैं जिनकी मीनिंग आपको नहीं आती, कुछ कठिन है, तो आप उन्हें फाइंड कीजिएगा। Okay students, okay, bye bye, have a good day.